हेलो दोस्तों, <clears throat> आपका स्वागत है हमारे YouTube channel Rajasthan pharmacy में। आज हम पढ़ेंगे human anatomy and physiology में chapter blood. Blood chapter के अंदर आज का हमारा टॉपिक होगा ब्लड की डेफिनेशन, उसके जनरल फंक्शन। सबसे पहले हम पढ़ेंगे ब्लड की definition. Blood is a specifically specifically connective tissue, यानी ये क्या होते हैं, स्पेशलाइज्ड कनेक्टिव टिश्यू होते हैं, functional, living and red colour. यानी क्या होते हैं, फंक्शनल होते हैं, लिविंग होते हैं और रेड कलर के होता है। ब्लड हमारी बॉडी में रेड कलर का होता है। <clears throat> नेक्स्ट है हमारा general function of blood. General function के अंदर एक नंबर आता है ट्रांसपोर्ट ऑफ गैसेज, यानी गैसेज का ट्रांसपोर्ट करता है। Blood transport oxygen from the lungs to the cell, carbon dioxide from cell to lungs. यानी क्या है कि जब हमारी बॉडी के अंदर ऑक्सीजन जाती है रिस्पायरेटरी सिस्टम के द्वारा, तो लंग्स के अंदर ऑक्सीजन जाती है। लंग्स के अंदर एक एक एच बी के मॉलिक्यूल्स को चार ओ टू के मॉलिक्यूल्स से जुड़ जाते हैं, जो हार्ट के अंदर जाते हैं और हार्ट से बॉडी के अंदर चले जाते हैं। ये बनाती हैं ऑक्सी हीमोग्लोबिन ब्लड के द्वारा जाते हैं। आते टाइम यानी बॉडी से हार्ट के अंदर आता है तब कार्बोक्सी हीमोग्लोबिन बनाता है, जो हार्ट से लंग्स के अंदर वापस आता है और लंग्स से बाहर निकल जाता है। नेक्स्ट है हमारा ट्रांसपोर्ट ऑफ न्यूट्रिशन, यानी क्या करता है कि न्यूट्रिशन का ट्रांसपोर्ट करना। Digestive food and fluid are absorb in the blood through the gastrointestinal tract. यानी क्या होता है कि हमारी बॉडी के अंदर जब हम फूड को ग्राइंड करते हैं तो उसके बाद हमारे स्टोमक में एब्जॉर्बेशन होता है इलेक्ट्रोलाइट्स का, यानी कि हमारे न्यूट्रिएंट्स का, और इस उसके बाद छोटी आंत के अंदर भी एब्जॉर्बेशन होता है, जैसे कि सोडियम, कैल्शियम, पोटेशियम आदि, मतलब और अनेक भी इलेक्ट्रोलाइट्स होते हैं जो हमारी बॉडी में यूज होते हैं, उनका न्यूट्रिशन ट्रांसपोर्ट करते हैं। नेक्स्ट हम हमारा आता है एज ए व्हीकल, यानी ब्लड है वो एज ए व्हीकल के रूप में यूज होता है, जैसे hormone, vitamins, minerals, pigment, enzymes, transport. यानी ब्लड है वो हार्मोन का, विटामिन्स का, मिनरल, पिगमेंट पिगमेंट्स का, एंजाइम का और ट्रा, ट्रांसपोर्ट करता है।
नेक्स्ट है हमारा वाटर बैलेंस, यानी कि नॉर्मली हमारी बॉडी के अंदर Blood के अंदर 90 से 92 परसेंट वाटर पाया जाता है। इसका बैलेंस करता है, यानी Blood है उसके द्वारा उसके द्वारा Blood की डिहाइड्रेशन होने पर उसका उसके कमी को पूर्ति करता है और यानी 90 से 92 परसेंट तक वाटर हमारी बॉडी के अंदर ही रखता है। नेक्स्ट है हमारा एसिड बेस इंक्वायरी, यानी कि हमारी बॉडी के अंदर एसिड और बेस इलेक्ट्रोलाइट्स के द्वारा बैलेंस होते हैं और उनकी पीएच भी इलेक्ट्रोलाइट्स के द्वारा ही फिक्स होती है। बॉडी का पीएच बॉडी का पीएच अलग अलग होता है, जैसे कि ओरली होता है वो थ्री सिक्स से सेवन के बीच होता है। उसी प्रकार स्टोमक का होता है टू पॉइंट फाइव से थ्री के बीच होता है। तो अलग अलग जगह बॉडी का पीएच अलग अलग होता है। उसी प्रकार एसिड और बेस को भी फिक्स रखता है हमारी बॉडी के अंदर। एसिड और बेस से ही पीएच होती है। नेक्स्ट आता है टेम्परेचर बैलेंस, यानी कि नॉर्मली हमारी बॉडी का टेम्परेचर है वो थर्टी सेवन डिग्री सेल्सियस यानी कि ninety four point eight degree Fahrenheit होता है। तो उसको मेंटेन करने का कार्य भी Blood का होता है। Blood है वो हमारी बॉडी का टेम्परेचर एकदम फिक्स रखता है। Water of the blood serve an an important agent for transport regulation of the body, यानी कि हमारी बॉडी के टेम्परेचर को एकदम फिक्स करने के लिए वाटर वेरी इंपॉर्टेंट पार्ट होता है, यानी वाटर के द्वारा ही हमारी बॉडी का टेम्परेचर फिक्स होता है। नेक्स्ट है हमारा एक्सक्रेशन, यानी कि वेस्ट प्रो, प्रोडक्ट का एक्सक्रेशन करना। मेटाबॉलिज्म की होने के जब हमारी बॉडी के अंदर फूड का मेटाबॉलिज्म होता है उसके बाद जितने भी वेस्ट प्रोडक्ट होता है उसका एक्सक्रेशन किया जाता है, जैसे कि पसीने के द्वारा भी निकाल एक्सक्रेशन किया जाता है और लीवर के द्वारा भी होता है और दो तीन टाइप से एक्सक्रेशन किया जाता है बॉडी के द्वारा। नेक्स्ट है Blood प्रेशर रेगुलेशन, यानी कि हमारी नॉर्मली बोले तो बीपी का रेगुलेशन करना, यानी नॉर्मली हमारी बीपी होती है वन ट्वेंटी से एट्टी के बीच एम एम एच जी के बीच होती है।
Various factor control blood pressure and try to keep in normal blood volume and viscosity of blood help to the normalist of blood pressure. यानी क्या है कि नॉर्मली फैक्टर ब्लड प्रेशर होता है वो नॉर्मल होना चाहिए और इसकी विस्कोसिटी भी नॉर्मल होनी चाहिए। ये नॉर्मल किसके द्वारा होती है? विस्को इलेक्ट्रोलाइट्स के द्वारा होती है। इलेक्ट्रोलाइट्स होते हैं जैसे कि हमारे बॉडी के अंदर जितने भी आयंस होते हैं उनको इलेक्ट्रोलाइट्स बोलते हैं। यदि आप स्क्रीनशॉट लेना चाहो तो स्क्रीनशॉट भी ले सकते हो। ये जनरल फंक्शन है हमारे ब्लड के। ये एज ए व्हीकल आ गया है, वाटर बैलेंस भी आ गया है, इसका स्क्रीनशॉट आप ले सकते हो। ये एसिड बेस इंक्वायरी हो गया, टेम्परेचर रेगुलेशन हो गया, एक्सक्रीशन भी आ गया है और ये ब्लड प्रेशर रेगुलेशन आ गया है। इसका आप स्क्रीनशॉट लेके नोट्स बना सकते हो। तो दोस्तों आपको वीडियो हमारा पसंद आया हो तो इसे सब्सक्राइब करें, लाइक करें और शेयर ज़रूर करें।